आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप विदाउट किसी ऐप के YouTube पर live streaming कैसे कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने एजेड स्क्रीन रिकॉर्डर के बारे में बताया। मैं आज की इस वीडियो में कोई ऐप नहीं बताऊंगा, सिर्फ और सिर्फ YouTube से आप live streaming किस तरह कर सकते हैं, screen recording पर live किस तरह कर सकते हैं, अपने फेस पर live किस तरह कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में ये आपको पूरा कंप्लीट तरीका बताऊंगा। कंप्लीट वीडियो है, वीडियो को लास्ट तक देखना, आप जान जाएंगे। और हाँ, आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर लो और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, बहुत इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल वीडियो है आपके लिए। तो चलिए आप चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और जानते हैं पूरी फुल डिटेल। चलिए आपको बताता हूँ YouTube par live streaming कैसे करना है। मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा, ठीक है, तो छोटा सा ही वीडियो है, वीडियो को लास्ट तक देखना। ये रहा मेरा चैनल, मेन चैनल है और इसको मैंने ओपन कर लिया है यहाँ पर YouTube पर। और अब नीचे प्लस के बटन पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे सामने जो ऑप्शन है गो live का, ये आप देखते हैं यहाँ पर, ठीक है। इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। जैसा ही मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, नेक्स्ट पेज हमारे सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा, ठीक है। ऊपर मेरा फेस थोड़ा थोड़ा बीच में शो हो रहा है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पर क्या करना है, मेन सेटिंग यहाँ पर है, जिससे आप screen recording भी कर सकते हैं, screen recording पर भी live आ सकते हैं और अपने फेस के साथ भी। और इतना ही नहीं, आप यहाँ पर से जो है गेम प्ले भी कर सकते हैं। ओके, तो क्या करना है यहाँ पर, ये आप थोड़ा ध्यान से देखें, ठीक है। ये वीडियो यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान से देखना होगा क्योंकि ये सेटिंग ताकि आप जान जाएं, वरना आपकी जो live streaming है ऐसे थोड़ा प्रॉब्लम आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर अब आप देखना, जहां पर मैं क्रॉस लगा रहा हूं, ये रहा हमारा टाइटल, ठीक है, ये आपको पता होगा। यहां पर आपने टाइटल डालना है और यहीं पर ऊपर कैमरे के साथ में एक और आइकन छोटा सा, जिसको मैंने एरर में ले लिया है, इस पर आपने क्लिक कर देना है। अगर आप गेम प्ले करना चाहते हैं, screen recording करना चाहते हैं, ओके, तो इसके ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। अब मेरा फेस जो बीच में आ रहा था वो चला गया है, क्यों? अब यहां पर हमें देख सकते हैं गेम प्ले करने का ऑप्शन भी आ रहा है, लेकिन आपने सिर्फ और सिर्फ अगर screen recording करनी है, कुछ ऐप्स के बारे में दिखाना है, कुछ भी live, तो आप इसके साथ कोई भी छेड़छाड़ ना करें, ठीक है। गेम टाइटल में आप कुछ ना डालें। पहले आपको अगर screen recording करनी है, बस आप यहां पर टाइटल डालेंगे और उसके बाद पब्लिक, ये तो पब्लिक रहने देना है, और उसके आगे आप यहां पर not selected पर क्लिक करेंगे, ठीक है। Not selected पर जैसा ही आप यहां पर क्लिक करेंगे ये पेज आएगा और यहां पर no it's not made for kids, इस पर आपने क्लिक करना है, ठीक है। ये आप जरा ध्यान से देखें वरना आप live नहीं कर पाएंगे। ये आपने सिलेक्ट करना है यहाँ पर no it's not made for kids, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर जाना है, मोर ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर अगर आपके चैनल पर मोनेटाइजेशन इन एडवांस सेटिंग पर जाना है और मोनेटाइजेशन इनेबल कर लेना है, ठीक है, अगर आपके चैनल पर इनेबल है तो बस। उसके बाद आपने यहाँ पर टाइटल ऐसे ही में ये जी डाल दिया मैंने। अब नेक्स्ट करेंगे, ओके, नेक्स्ट के बटन पर मैंने क्लिक किया और अब यहाँ पर आपको पूछेगा कि आपने मोबाइल रोटेट करके रखना है या फिर सीधा, जिस तरह ये यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है। ये आप मोबाइल के यहाँ पर डिज़ाइन देख लें, ये छोटा सा इस तरह का कैसे शो हो रहा है, ठीक है, ये वाला और इसके अलावा ये वाला। जिस तरह आपकी मोबाइल की डायरेक्शन होगी, गेम खेलते हो तो फर्स्ट वाले पर, नहीं तो सेटिंग सेकंड वाले पर रखना, ओके। बस इतना करने के बाद आपने नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है और गो it पर।